सुवा गताब सभीका और आप देख रहे हैं RK similar. तो दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राज़िस्तान हाइकोड गरूबडी वरती एकजाम डेट की बारे में जी हा दोस्तो जो राज़िस्तान हाइकोड गूरूबडी वरती एकजाम डेट ये लगबग दो से तीन साल बीट गए है लेकिन अभी तक इसकी जो एकजाम तिती है वो गोशित नहीं हुई है इसके साथ ही जो लाखो इस्टूडेंट है उन्हें फिर से एक चिंता और सताने लगी है कि जो लोगडाउन की इस्टूडेंट है वो फिर से पेदा हो गई है क लोगडाउन लगेगा तो क्या फिर से फोस्ट पॉन होगी आगे बढ़ जाएगी क्योंकि जो एक्सपेटेड अनुमानित बताय जा रहा था कि आपकी जो एकजाम है वो मार्च अप्रेल में आयजित होने की संभावना बताई जा रही थी तो जो लाखो इस्टूडेंट ह है वो फिर से चिंतित होवे हैं तो अब वो सोच रहे हैं कि जो एकजाम है लोगडाउन लगा तो फिर कभ आज़ित होगी तो जो शिख्षा मंतरी है डॉक्टर विडी कला उनसे निवेदन है कि जो एकजाम है वो जल्द से जल्द करवाय जाएं तो लाखो जो स्टूडें अनुमानित या सोचल मीडिया अपडेट्स और यूटूब अपडेट्स की बातकरित कब तक आईजित होने की संभावना बताई जा रही है तो आपकी जो एकजाम है वो मार्च अन्तिम और अप्रेल के जो फर्स्ट या सेकंड वीक में जो आपकी एकजाम है वो आईजित होने की संभावना बताई जा रही है स्टूडेंट सोच रहे हैं कि जो हाई कोट गुरूब डिवर्ती है उसको तो जो रास्तान उचनेयले है वो भूल ही गया है उनको ऐसे लगता है कि जैसे इस वर्ती को तो वो भूल ही गया तो उन्हें याद दिलाना होगा कि जो जो बेरोजगार युवा है वो इस वर्ती की एकजाम का भी इंतजार कर रही है तो इस समस्या को लेकर जो लाखो स्टूडेंट है वो बहुत ही चिंतित है और बहुत ही दुखी है आपकी जो एकजाम तिदी को लेकर ओपीचल वेबसाइड पर तो अभी तक कोई लेटेस्ट अपडेट है वो नहीं है हम जो बताने जा रहे हैं वो है यूटूब अपडेट्स और सोशल मीडिया अपडेट्स के मताबिक ही आपको बता रहे हैं कि आपकी जो एकजाम है रास्तान हाई कोट गुरूब डी बर्ती की वो आपकी मार्च अन्तिम और अप्रेल के फर्ष्ट तक आपकी जो एकजाम है वो आईजित होने की संभावना बताई जा रही है तो दोस्तो इस वीडियो की जानकारी अगर आपको अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें इसके साथ एगर आप सरकारी नोकरी से जुड़ी जो भी लेटेस् अपडेट चाहिए तो आपको हमारी वेबसेट और के अलग डोटिन पर मिल जाएगी तो आपको एकजाम की चिंता है वो करनी नहीं है आपको जो तयारी कर रहे हो उसको बीच में नहीं छोड़नी है आपको रेगुलर तयारी करनी है अगर एकजाम आज नहीं होती है तो कल होगी अगर कल भी नहीं होती है तो परसो होगी लेकिन आपकी एकजाम है वो तो होगी ही ये तो है नहीं कि आपकी जो एकजाम है वो कभी भी नहीं होगी एक दो महिने और लेट सही क्योंकि आप दो तीन साल से वेट कर रहे हो तो एक दो मैने और सही लेकिन आपको तैयारी है वो बीच में नहीं छोड़नी है तो दोस्तो धन्यवाद मिलते हैं नेक्स टूडियो में इसी ही लेटेस्ट अपडेट के साथ